हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम लाए हैं शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की कार्यपत्रक नंबर 14 जो कि Class 8 के बच्चों के लिए विषय आपका हिंदी है और चैप्टर हम करेंगे दीवानों की हस्ती, जो आपकी एक पोएम है। डेट है जिसकी 7 सितंबर 2021। आप अपना नाम और अपनी कक्षा अध्यापक का नाम लिखेंगे। प्यारे बच्चों, आपकी पाठ्यपुस्तक वसंत के पाठों पर आधारित इन पाठ्यपुस्तक के माध्यम से हमने विभिन्न पाठों पर चर्चा की जा रही है। आइए इसी क्रम में आज हम दीवानों की हस्ती कविता की कुछ पंक्तियों पर चर्चा करें। तो यहाँ पे आपको दीवानों की हस्ती जो आपकी कविता है, कुछ लाइनें दे रखी हैं, वो उसे हमने पढ़ना है और समझना है। तो वर्कशीट स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। किस और चले ये मत पूछो, चलना है बस इसलिए चले, जग से उसका कुछ लिए चले, जग को अपना कुछ दिए चले। तो ये जो आपकी लाइन है, इसका बताया गया कि इन पंक्तियों के माध्यम से कवि कहना चाहते हैं कि हम किस दिशा में जा रहे हैं, ये ये हमसे मत पूछो, अर्थात हमारी मंजिल मत पूछो, यानी हम जहाँ तक पहुँचना चाहते हैं ये मत पूछो हमसे। हमारा धैर्य जो ध्येय है बस चलते जाना है। इस यात्रा में संसार में जो कुछ हमें मिला है वह हमने किया लिया, और उसके साथ हमसे जो मदद हुई वो हमने की, यानी जो हमें मिल रहा है, जो हमें उसे हमने ले लिया, और जो हमसे कोई मांग रहा है या हम हमें मदद करने के लिए ले रहा है तो हम उसे दे भी रहे हैं, पर जो हमारी मंजिल है उसे मत पूछो, हमारा जो रास्ता है उसे हमें जीना है। फिर आपके सेकंड, दो बात कही दो बात सुनी, कुछ हंसे और फिर कुछ रोए, छक्कर सुख दुख के घुंडों को हम एक भाव से पिए चले। ये जो पंक्ति है उसमें कवि कहना चाहते हैं कि इस यात्रा में हमने अनुभवों के साथ साथ लोगों के अनुभव भी साझा किए, यानी अपने अनुभव तो देखे और लोगों के अनुभव भी देखे, कुछ बातों की खुशियाँ भी मनाई और कुछ को दुख को, कुछ के जो लोग हैं उनके दुख को भी सहा। हमने इस यात्रा में जिस प्रकार के सभी जिस प्रकार के भी दुख या सुख मिले उन दोनों को एक भाव से स्वीकार किया, यानी जितने भी दुख मिले सुख मिले उन सबको हमने एक भाव से स्वीकार करा, एक और अपने अंदर समझा। आगे आपको अपरिचित शब्द दे रखे हैं। जग का हो जाएगा हमारा संसार, छक्कर यानी मन भर या जी भर। अब आपने इन पंक्तियों के भावार्थ को समझ लिया होगा। आइए इन्हीं पंक्तियों पर आधारित कुछ प्रश्नों के उत्तर करने और खोजते हैं और लिखते हैं। तो प्रश्न नंबर एक है, कवि अपने जाने की दिशा या मंजिल के बारे में पूछने से मना क्यों कर रहे हैं? तो आप इसका आंसर करेंगे, कवि अपने जाने की दिशा या मंजिल के बारे में पूछने से मना कर रहे हैं क्योंकि उनका ध्येय सिर्फ चलते जाना, यानी उनका काम क्या है, उनका कार्य है चलते जाना। अब वह सिर्फ चलते रहना चाहते हैं। अब मंजिल, अब वो चलेंगे तो मंजिल तो पर तो वो पहुंच ही जाएंगे, इसलिए उनकी मंजिल मत पूछो कि वो कहाँ जाना चाहते हैं।
प्रश्न नंबर दो है, जग से कवि को क्या मिला? आप इसका आंसर करेंगे। तो जग से कवि को सुख और दुख मिला और दोनों को ही उन्होंने स्वीकार करा। प्रश्न नंबर तीन है, दो बात कहने या सुनने से कवि का क्या आशय है? तो आप इसका आंसर करेंगे, दो बात कहने या सुनने से कवि का आशय कि उन्होंने लोगों के लिए अनुभव भी लिए और अपना अनुभव भी साझा किया। प्रश्न नंबर चार है, कवि ने सुख और दुख को छक कर पीने की बात क्यों कही? तो आप इसका आंसर करेंगे, कवि ने सुख और दुख को छक कर पीने की बात कही क्योंकि उन्होंने इन दोनों में आनंद लिया और संभाव से रहे, ना सुख पाकर बहुत खुशी में नाचे और ना ही दुख में उनका मन बोझिल हुआ। उन्होंने दोनों को समान रूप से स्वीकार किया। तो प्रश्न नंबर पाँच स्टार्ट करने से पहले अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आ, मैंने पहले भी बोला तो आपने अभी तक तो कर दिया होगा, और जिन्होंने नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। प्रश्न नंबर पाँच है, सुख और दुख को एक भाव से कैसे स्वीकार किया जा सकता है? तो आप इसका आंसर करेंगे, सुख में ना ज़्यादा बहुत उछले कूदे और दुख में ना ही अपने मन को मौसम मसूम कर करके यानी महसूस कर रहे हैं। इस तरह से एक भाव से सुख और दुख को स्वीकार किया जा सकता है। यानी जैसे आप नॉर्मल हैं आपको नॉर्मल रहना है, यानी ज़्यादा खुशी में उछलना नहीं है और ज़्यादा दुख में एकदम मासूम सा एकदम रोते नहीं रहना है। गतिविधि दे रखी है, उपयुक्त पंक्तियों में आपको कौन सी सबसे ज़्यादा अच्छी लगी और क्यों, अनुच्छेद के रूप में अपने विचार लिखिए। तो आप इसका आंसर करेंगे, उपयुक्त पंक्ति में मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा लगा कि कवि ये कह रहे हैं कि किस दिशा में जा रहे हैं कि हमसे मत पूछो, यानी अर्थात हमारी मंजिल मत पूछो, हमारा काम बस चलते जाना है। इसका मतलब है कि हमें सिर्फ अपने कार्य पर ध्यान देना चाहिए, परिणाम क्या होगा हमेशा इस बात को नहीं सोचना चाहिए। परिणाम को देखकर ही हम अपने सारे काम नहीं करने चाहिए। हमें कुछ काम ऐसे भी यानी हमें अपने कार्य को अपने अच्छे से करेंगे तो हमें जो परिणाम है वो हमारा अच्छा ही होगा। तो हमें हमारी मंजिल मत पूछिए। ये लाइन मुझे बहुत अच्छी लगी, आपको जो लगी आप वो भी लिख सकते हैं। तो आज की आपकी जो वर्कशीट है वो कंप्लीट होती है। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके बाद आने वाले बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको हर वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम से मिलती रहे। हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं तो आप एक सब्सक्राइब तो ज़रूर कर सकते हैं। आपके एक सब्सक्राइब से मुझे बहुत खुशी मिलती है। ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। Thanks for watching video, bye bye guys.